हेलो फ्रेंड्स आज हम अस्तरवाले ब्लाउस की कटिंग सिखेंगे जो बहुत ही इजी वे में होगी और जिसे बीनर बाडर आम से कर पाएंगे वीडेश शूरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को जयूर दबा लें इससे मेरे वीडेश की सबसे पहले नोट्विश्ञ आपसे मिल जाएगी तो स्टार्ट क सबसे पहले हमने लाइनिंग लिए है वह लिए हमने एक मीटा कॉटन की और इसको हमने लंबाई में डबल फोल्ड करके ऐसे एक बार फोल्ड करके ऐसे लगा दिया है इधर से खुला है और इधर से यह बंद है अब हम इस पर निशान लगाते हैं तो सबसे पहले हम इसको अब हम जो यह करनी वाली साइड है यहां से हम आधा इंच का कपड़ा छोड़ देंगे जो हमारे हुक पट्टी के लिये होगा यहां हमारी हुक पट्टी में जो सिलाई का मार्जन होगा वो इसमें से लिया जाएगा अब हम ब्लाउस की बॉटम कर निशान लगाएंगे जो की डेड़ इंच होगा यहां से हम डेड़ इच पर निशान लगाएंगे और इसको भी हम सीधा कर लेंगे अब हम लंबाई का निशान लगाएंगे ब्लाउस की लंबाई है हमारी चोदा इंच तो चोदा इंच पर हम यहाँ पर इस देखे पर आदा इंच लेके आदा साड़ी चोदा पर निशान लगा देंगे यहाँ से हम साड़ी चोदा पर निशान लगा देंगे और इसको फूटे की मज़ से सीधा कर लेंगे अब हम शोल्डर का निशान लगाएंगे तीरा हमारा है तेरा इंच जिसका हाफ हो जाएगा साड़ी च्छे इंच तो यहाँ से हम साड़ी च्छे पर निशान लगाएंगे अब आर्मल का निशान लगाएंगे उसे भी हम साड़ी च्छे पर ही लगाएंगे इसको सीधा कर लेंगे और एक बॉक्स बना देंगे हम होाँ हम चेस का निशान लगाएंगे चेस्ट है हमारी चालिस निचे चालिस में तू पलस करेंगे लो जिंगे लिए तो जाएगा 42 बिआलिस का हम वन फोर्ट करेंगे तो हो जाएगा 22 का फोर्द साड़े दस अब हम यहां से यह हमने ध्यान रखनाा है कि जो हमने 4,5 इंच की जगे जो छोड़ी है उससे अलग होके अपना है यहां से नी न अपना है यहां से न अपना है और यहां से हमादे दस पर निशान लगाएंगे और इसको हम सीधा कर लेंगे, अब हम यहां से दो इंच का मार्जन लेंगे, जो हमारे ब्लाउस के अंदर रहता है, जिसे हम कभी भी खोल सकते हैं, अब कमार कर निशान लगाएंगे, कमार हमारे 36 इंच, इसमें हमें लूजन निगलेनी होती है, तो 36 का जो वन पॉर्ट हो गया, वो हो गया 9 इंच, तो हमने यहां पर 9 इंच कर निशान लगाया, और एक इंच का हम लेंगे प्लेटो का, एक से हम देड़ इंच ले सकते हैं, हमने प्लेटो के निशान लगाया, और इसके बाद हमें 2 इंच, जैसे हमने उपर लूजिंग दिया, वो हमने नीचे लूजिंग देनी है, अब इसको हम ऐसे, यहां से, इसको यहां मिला देंगे, और इसको इससे मिला देंगे, अब हम आलपर की गोलाई लेंगे, जो की एक इंच होगी, इसको इसको गोलाई दे देंगे, और यहां से हम गले की छटाई कर देंगे, गला लेंगे हम तीन इंच पर, और इसकी जो लंबाई लेंगे, साथ इंच का मारा गला है, तो हम साड़ साथ लेंगे, विए आधा इंच हमारा उपर दब जायेगा कंधे में, तो साड़ साथ पिया दिशान लगाएंगे, और यहां से तीन इंच लेंगे, चोड़ाई, इसको बॉक्स बना देंगे, ऐसे, एक इंच की यहां गोलाई देंगे, और इस गोलाई को हम ऐसे गोल शेप में कर देंगे, अब यहां से आधा इंच की हम, यह तिर्चा कर देंगे, इस तरह, यह हमारे मुड़े की, यहां से कटाई होई, अब हम यहां से, ऐसे भार भार से होई, यह से, ऐसे पहले काटेंगे, यह मारे आगे के दोनों पीस यह कट गए, यह देखे, अब इस तरह, हम डॉट का निशान लगाएंगे, वो कैसे लगाएंगे, उपर से हम लेंगे, 30.50, यह हमने शोल्डर से लेना है, और इस बटन पर हमने पट्टी ली है, आदे इंच की, इस से छोड़ते हो, हमें 4 इंच पर निशान लगाएंगे, कासे हम लेंगे यह चार इंच ऐसे और इस पर हमने निशान लगा देना ऐसे करके और इस सो हम नीचे से इसको ऐसे मिला देना है यह हमारी सेंटर की डॉट लग गई कि इसको हमने आधा इंच की जोडाई में शेप देदेनी है कि यह देखिए यह हमारी आगे की डाट हो गई अब इसको हमने सेंटर से देखना इसके इसके ऐसे रखना है रखना है डाट की सीधा उपर रखके असे तिर्चा रखके हमने दो इंच पर ऐसे निशान लगाने ऐसे दो इंच पर निशान लगाकर इसको हमने जाम मारी हुपट्टी आएगी उससे हमें मिला देना यह हमारी जो हुपट्टी की डॉट थी वह लिए लग गई अब इसी सेंटर वेल डॉट से हम ऐसे तिर्चा रखेंगे ऐसे और यहां न अब इस जगे से इसी डॉट से हम दो इंच हमने उपर ऐसे तिर्चे में निशान लगाने थोड़ा सा तिर्चा लेना और यहां निशान लगाने ऐसे यह हमारी आर मॉल की डॉट बन जाएगी अब हमें चेक जब हम यह लगाते हैं असे तो यह ध्यान करें कि हमारा सिर्चल BISको अगरमारा बसरेखल बन जाता है तो समझी जाने हमारी डॉट सारी साही लगी है कि यह मारा बसार्ल्ट बन गया तो इससे लगता है कि हमारी विकुल डॉट ज़ढ़िए अब हम इस पर पीछे भी निशान ले लेंगे कैसे लेंगे यहां से ऐसे उंगली रखेंगे ऐसे नाखोन रखेंगे पीछे की तरफ करेंगे और यहां पर ऐसे निशान लगा देंगे फिर ऐसे निशान लगाएंगे ऐसे करके हम बैक में भी निशान ले लेंगे अगार आगे दो नपीस तइयार हो गए अब हम पीछे का बैक का काटेंगे हम तो ब्लाउज का देखेंगे कहां से हमारी जगे बशती है तो इस दियान रखना आपने यह बैक है यह पीछे से यह बन्द होएगा आगे सीध महां काटा था कंड़ी की तरफ से जो पीछे कापी स्काटेंगे हम जहां पर फोल्ड होगा इसको रखेंगे ऐसे अब ध्यान रखने वाली दो बाते हैं एक तो जो हमने आदा इंच हमने यहां से जगे ली थी की लुग पत्टी के लिए 10 इंच उसको हमने भार के तरफ निकालना यह देखिए में इसको हमने ऐसे भार निकाल देना ऐसे और ऐसे बिच्छा लेन और दूसरा क्या है कि हमें जन्बाई में इसमें आदा इंच में बैक का पल ला काटना है वो कम काटना है कि आगे का पल्ले में हमारी प्लेस दलते हैं जिससे एंधा कम हो जाता है तो इसको हमने आधा इंच यहां से कम काटना है कि अधिया लगाएंगे एक इस पढ़ने गवह कर देना अब हमें कि इस जगें पर जो यह मारा आर्मोल है यहां से हमें आधा इंच हमने हैं यहां से आधा इंच पर निशान लगाकर इसकी गोलाई थोड़ी बढ़ा देनी है ऐसे अब मारी किस अब लाएं यह हमारी पुलाई यह वहीं बेकि की और अब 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 हम गले का निशान लगाएंगे आगे जला हमारा साथ था तो पीछ़े का माफिन निशान ही तो फारों हैं तो हम 10 बे निशान लगाएंगे क्योंकि procent हमारा वापर गंधी में चला जाए यहां पर वैसे ही तीन इंच पर निशान लगाएंगे ऐसे और इसको आपस में मिला देंगे और इसमें यहां पर एक इंच की गोलाई दे देंगे अब यहां से हम आदा इंच इसमें अधा इंच पर इसमें दो ती चीज का ध्यान लखना है एक तो आर्वल को हमने आधा इंच का बागी तरफ पाटना और आधा इंच ही हमने इसमें बैक पल्ले को कम काटना है और गला हमने बढ़ा देना जितना हमें चाहिए अब हम बैक की हम कटिंग करेंगे इसमें डिजाइनिंग करनी है यह सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए आपको निशान बता दिया है तो जब डिजाइनिंग करूंगी तो मैं इसमें आपको बताऊंगी अब इसमें डॉट कर निशान लगाएंगे यह हमने साढ़े दस पर निशान लगाया गले से हमारी डॉट थोड़ मेंशा नीचे होनी चाहिए यह ध्यान रखना है अगर हमारा दस गला है तो हम साढ़े दस पर लेंगे अगर साढ़े दस गला है तो 11 पर लेंगे डॉट हमें एक डढ़ या एक या डढ़ इंच कम लेनी है मतला जो भी हमारे गले की लंबाई है उससे एक या डढ़ इंच हमारे नीचे हमारे डॉट लगेगी व्यूकुत साथ में नहीं लगा दिया तो यह बहुत ही अजीफ सा लएगा तो इससे नीचे हम लेंगे यहां पर हम 4 इंच पर यहां पर निशान लगाएंगे और इसको हम नीच से मिला देंगे यह हमारी बैक की डॉट हो जाएंगे यह देखिए यह गले से हमारी यह देखिए एक यादेड इंच हमारी गले से नीचे है डॉल अब इस पर हम कटका निशान लगा देंगे जिसे पीछे भी निशान आ जाए और ऐसे उली लगाकर हमने यहां पर भी निशान ले लेना और इसको आपस में मिला देना यह मारा डेक पल्ला तैयार हो गया गला मैं आपको डिजाइनिंग करूँगी जब मैं आपको बताऊँगी अगर आपने उरे पटी गला बनाना है तो आप इस टैंप इसको काट सकते हैं अगर बुकरम वाला बनाना है तो इससे नहीं काटना वह हम बुरम जो लगाते तब काटते हैं और डिजाइनिंग करते तब भी नहीं काटते यह पस इसका ध्यान रखना होता है कि अब हम बाजू की क्टिंग करेंगे इसका निशान लगाएंगे यह हमारा सिंगल फोल्ड है जो मारा कपड़ा बचा हुआ है क्लाउस में से इसको हमने एक बार और फोल्ड करना है ऐसे एक बार फोल्ड करके यह हमारा अब यह डबल फोल्ड हो गया अब इसको हम पहले सीधे का निशान ऐसे कर देंगे सीधन लगा देंगे जिसे इसकी कान निकल जाए अब हम लंबाई का निशान लगाएंगे लंबाई है हमारी आठ इंच अगर हमारे पास ब्लाउज में कपड़ा है तो तो हम लगा देंगे इसमें अईगेंज का मार्जन ले लेंगे अगर हमारे पास उसमें कपड़ा कम है तो हम नीचे से पट्टी अलग से मोल्डिंगी जो के लिए मैं अलग से पट्टी लगा दूँगी कि साड़े आठी यहां पर निशान लगाना है और इसको हमने सीधा कर लेना है आदा इंच हम बस ध्यान रखना है आदा इंच जूर लेना है कि जो हमारा कंदे में चला जाता है जो हम बाजू के लगाते हैं अब इससे हमें जो अब हमने बॉटम का निशान लगाना है बॉटम हमारी साड़े छे है तो यहां से नापेंगे आगे से साड़े छे और यहां पर हम इससे निशान लगा देंगे अब हम इसकी गोलाई देंगे सबसे पहले हमें यहां पर लेना है आपमल का निशान जो कि हमारा है नो इंच यहां आगिया 9 इंच हए इसको हमने इससे ऐसे मिला देना है outcome अब हम यहांसे भी इसकी गोलाइप देंगे पहले हम ऐसे निशान लगा लेंगे ज Catal इसे विह यह तिर्च्छे पी निशान लगाया अब हम इसकी गोलाईप देंगे क्य warp देंगे हमने यहांसे गोलाई नहीं हमने गोलाक निशाने और आर्मोल क करके ना पर तीर्चे में नो कहा पर आ रहा हूँ यह अर इसको हमें पहले दीहिए जैकाथ यहां सेोटाद ए ли्तанд कर्ए कर्व रहे हमने हैं यहां से ने हमने यहां नहीं मिलाना इसे मिलाते ऐसे गुलाई देना इने हैं यह देखीए ऐससे तो पर हमें बिला इत्णा पोर्शन में देखे diagnose हैं यह आप ऐसे करके इसको मिलाकर यह हमारी अंदर की गुलाई यह फ्रिंट बार की गुलाई और यह बाट लेन पर एलाई यहे अपको दिखा रहे हैं, अब हमने यह पर मार्जन लेना है, डेड़ इंच का, और ऐसे ही मार्जन नहीं आपर लेना है, डेड़ इंच का, और इसको अपस में मिला देना है, यह मारी वाजू की कटिंग हो, अब इसकी हम कटिंग करेंगे, हमारा बैक, यह फ्रंट और यह बाजू, अब हम इसकी कपड़े पर निशान लगा कर गटिंग करेंगे, सबसे पहले हमने ब्लाव सोग कपड़ा दिखना है, किस तरह कपड़ा है, यह मेरा कपड़ा है, लेकि इसमें बाजू में एंबोर्डरी है, तो ध्यान रखना है, कैसे हमें कपड़ा काटना है, अगर हमारा प्लेन कपड़ा है, उसको तो हम कैसे बिछा सकते हैं, लेकिन अ कि अब ही इसको आई इसे बिचहा और देखिएं के पहले निशान लगा के देखेंगे हमारा कहां सु क्या चेज निकल रही है रीक हां अब जहां करें पहले हम रख के देख लेते हैं इसको जल्द बाजी ना करें आराम से काटें जिससे आपका वेस्ट इज ना हो अब जहां पर हमारी यहां से बंद है तो इसको हमने ऐसे लगाना है और एक-एक पैर की हमें नीचे मार्जन छोड़ना है जिससे कभी हमें जब लाइनिंग लगाएं तो हमारा कपड़ा है ना कहीं से भी तो बाद में हम जो फाल्त कपड़ा आता है उसे बाद में निगाल देते हैं लेकि एक-एक पैर का में मार्जन रखना है यहां से हमारी बाजू लग जाएगी तो बाजू के पहले हम लंबाई देखने के हमारी निकल रही है ने निकल रही यह देखिए हमारी बाजू निकल रही है यह देखिए यहां से हमारी बाजू अराम से निकल जाएगी फोल्ड करें अगर हम इधर से ब्लाउस को यह आगे वाल पीस को निकालते तो यहां पर हमारा खुला पीस है तो हमारे दो पीस में हमें कटा हूँ मिलता कपड़ा जो हमारे लिए कम लगता हम इसे यूज करते तो बहुत जोड लगाने पड़ते तो इसके लिए क्या करें हम जो हमारे खु पीस को खुली पीस से जोड़ देंगे ऐसे और मीच्चे तक ले लेंगे क्योंकि मारी यहां पर बाजू बननी है यह हमेशा ध्यान रटना कि बाजू के लिए हमें कपड़ा पूरा चाहिए तो हम इसे बिल्कुल ऐसे एक इंच के मर्जन पे इसको बिछा देंगे ऐसे तर्वीच अब जो यह उपने हैता है जिसे हमारे यूज साब आ ने लेंगे किसमें पर यूज कर सकते हैं तो अब इस हम पहले हम न्यूशान लगा लेते हैं और अब इसके हम कटिंग करेंगे अब भार बार से ऐसे करके एक पैर छोड़ते हुआ हम कटिंग करेंगे अब देखे फ्रेंड्स की जो हमारा कपड़ा बचा है यह वाला यह मारा बाजू का अब इस पर हम बाजू निगालेंगे तो बाजू के लिए हमें क्योंकि साइड में कपड़ा कम पड़ेगा तो इसमें हम जोड़ लगाएंगे पहला हम इसे डेबल फोल्ड कर लेंगे ऐसे और बाजू इस पर रखकर पहले हम इसकी कटिंग कर देंगे यह देखिए यह मारा प्रफ्रेक्ट है बुरा इसकी हम कटिंग कर देंगे और बाद में हम इसकी यहां पर जो कपड़ा मारा ही कम बढ़ रहा है इस पर हम तोड़ा सा जोड़ लगाएंगे तो यह हमारे बाजू की कटिंग हो गई बाजू जो मारे यह पर इतना पिस कम पड़ेगा तो ऐसे हम ऐसी पट्टी काट लेंगे और इसको हम ऐसे जोड देंगे इसके पर चड़ाते वे यह देखिए ऐसे लगाएंगे यह मारे जोड लग जाएगा और इसको हम साइड से ऐसे है क्याटि देंगे ऐसे यह मारा इस तरह जोड लग जाएगा इए यहे देखी एसे हम क्टत्रे और इस पर एसे लगा देखात Сам यह के हमारर यह आगेक पीस यह दो पिछ यह और यह हमारी बाज преступ इस तरह हमारी पिलाूस की कटिंग कंप्लीट होती है आशा करती हूँ आपको मेरी वीड़ीयो पसंद आही उगीजी है तो देखना ना भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तब के लिए बाबाई